Everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे आलू मटर की रसेदार सब्ज़ी। ये सब्ज़ी बहुत डिलीशियस लगती है खाने में, पूड़ी पराठे के साथ भी। और जब आप मेरी रेसिपी को फॉलो करेंगे तब आप देखेंगे कि कितनी यम्मी बनी है। तो मैंने इसके लिए एक पेस्ट रेडी करना है, उसमें एक अनियन लिया है, सात आठ क्लोव्स मैंने लहसुन के लिए हैं, एक अदरक का टुकड़ा लिया है और इसे ग्राइंड करके फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो अब मैं कढ़ाई में रख देती हूँ थोड़ा सा ऑयल। ऑयल के साथ जाएगा हमारा आधा चम्मच ज़ीरा और कुछ साबुत मसाले। तो जैसे कि मैंने लिया है एक तेज़ पत्ता को थोड़ा तोड़ लिया है और एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और दो लौंग। इसके सौते होने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारा फाइन किया हुआ पेस्ट और अच्छी तरीके से इसे मिक्स करेंगे। हमारा दो मिनट मसाले को हमने फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैं कुछ स्पाइसेस इसमें ऐड कर दूँगी। तो जैसे कि ये थोड़ा सा हमने एक चौथाई इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है, आधे चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है और आधे से थोड़ा ज़्यादा हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। एक चौथाई चम्मच इसमें हम काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक एज अ टेस्ट। इसे अच्छी तरीके से अपने मसाले के साथ मिक्स करेंगे और दो चार मिनट तक से भूनेंगे। हमारा मसाला जो है हम ढककर दो से पाँच मिनट तक भून लेते हैं और इसके ऊपर देखिए ये तेल आ गया है, तो इसका मतलब हमारा मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। तो मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी इसमें कसूरी मेथी। आपके पास अगर कसूरी मेथी है तो ज़रूर डालिएगा, क्योंकि इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत टेस्टी आता है। और अगर नहीं है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं, तब भी जो रेसिपी है बहुत टेस्टी बनेगी। तो कुछ लोग इसे रोस्ट करके डालते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही डाल रही हूँ क्योंकि ऐसे भी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। दो मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे, उसके बाद में हम अपने आलू मटर जो है वो डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से अपने मसाले के साथ दो चार मिनट तक भूनेंगे, क्योंकि ऐसा करने से हमारे जो आलू है, मटर है, कोई भी सब्ज़ी हो, हम जब मसाले के साथ उसे मिक्स करते हैं तो उसका फ्लेवर अंदर तक चला जाता है और सब्ज़ी हमारी जो है बहुत टेस्टी बनी है। तो इसलिए आप भी कभी सब्ज़ी बनाया कीजिए तो दो मिनट तक अपने मसाले के साथ उसे फ्राई करिए, तो देखिए फिर उसका टेस्ट कितना अमेजिंग आता है। यहाँ मैंने पानी एज अ क्वान्टिटी डाल दिया है, अगर आप चाहो तो इसे सूखा भी बना सकते हो। मैं रसेदार बना रही हूँ तो यहाँ मैं पानी डाल दूँगी और पानी डालकर भी ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी जो है बहुत टेस्टी लगती है। दो चार मिनट तक हम इसे और पका लेते हैं, तो ढककर मैं इसे मीडियम फ्लेम पे पका लेती हूँ ताकि हमारी सब्ज़ी और जो है बहुत अच्छे से कुक हो जाए। तो यहाँ मेरे आलू जो हैं वो 80 परसेंट तक कुक हो गए हैं। तो इसी स्टेज पे मैं यहाँ डाल दूँगी एक कटा हुआ टमाटर और उसे अच्छी तरीके से हम मिक्स करके ढक के चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे, ताकि हमारे टमाटर जो हैं वो अच्छे से ग्रेवी में मिक्स हो जाए और अपना टेस्ट उसके अंदर रिलीज़ कर दें। तो बस यहाँ देखिए मेरा मटर भी बहुत अच्छे से कुक हो गया है, आलू भी और टमाटर जो हैं बहुत अच्छे से ग्रेवी में मिक्स हो गए हैं। तो यहाँ फाइनली हमारी सब्ज़ी जो है बनके रेडी हो गई है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और देखिएगा कि जो हमारी सब्ज़ी है कितनी यम्मी बनती है और बहुत टेस्टी बनेगी ये। तो बस मैं अपना फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर देती हूँ और हम यहाँ पर डाल देंगे हमारा कटा हुआ हरा धनिया और गार्निश कर देंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ अगर उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।